Namaskar dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों इंडियन आर्मी में बहुत सारी भर्तियां निकल चुकी हैं जिनके बारे में मैं आपके लिए डेली डेली बताता रहता हूं। जैसे ही दोस्तों कोई भर्ती अपलोड होती है इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, सबसे पहले मैं आपको इस भर्ती के बारे में बता देता हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके लिए सॉरी बोलना चाहता हूँ कि यार काफ़ी दिनों से मैं वीडियो को अपलोड नहीं कर पा रहा था, क्योंकि दोस्तों आपको पता है मैं खुद डिफेंस में जॉब करता हूं और जिसकी वजह से दोस्तों मुझे कभी-कभी बाहर भी जाना पड़ता है। तो मैं इस बार दोस्तों करीब दस दिन से अपने शहर में नहीं था, शहर से बाहर गया हुआ था। तो अभी मैं दोस्तों बाहर आ चुका हूं, तो जिसकी वजह से दोस्तों आपको वीडियोस नहीं मिल पाई थी। तो अभी मैं शहर में आ चुका हूं, अभी आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसी कोई भी भर्ती निकलेगी मैं आपके लिए वीडियोस प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की Notification आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये है दोस्तों आज की भर्ती जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से ट्रेड्स के लिए भर्ती निकली है वो हम आपको बता देने वाले हैं पहले। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो भर्ती है वो सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि सोल्जर जीडी सोल्जर के लिए है। यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक होगी और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए वो एक, एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। ठीक है, हाइट आपकी एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, वेट आपका फिफ्टी के जी और चेस्ट होना चाहिए आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। उसके बाद में दोस्तों आपको जो फाइव सेंटीमीटर चेस्ट एक्सपेंशन करना है तो आपका जो टोटल चेस्ट है वो सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट है, यहाँ पर क्यू आर की जो फुल फॉर्म होती है वो क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास होना चाहिए, टेंथ में आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद में आपके किसी भी सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट भर्ती है दोस्तों ये soldier technical, soldier technical aviation ammunition examiner. Age limit इसकी दोस्तों साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक है और यहाँ पर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी है। ठीक है, उसके बाद में आपकी जो दोस्तों एज हाइट होगी वो वन सेवेंटी सेंटीमीटर और आपका वेट फिफ्टी के जी और आपके जो चेस्ट है दोस्तों वो सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होगा। उसके बाद में यहाँ पर आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो होनी चाहिए आपके टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए आपके लिए और आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। किसी भी सब्जेक्ट में आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होनी चाहिए और ईच सब्जेक्ट मतलब किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट भर्ती आती है दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट जो ट्रेड है वो सोल्जर स्टोर कीपर और क्लर्क की है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक है और आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में है। उसके बाद में दोस्तों अगर आपकी जो हाइट है वो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कम ली जाती है क्लर्क में, ऑल इंडिया आप कहीं के भी रहने वाले हैं तो आपकी जो हाइट है वो ओनली 162 सेंटीमीटर ली जाएगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपका जो वेट है वो फिफ्टी फिफ्टी के जी और आपकी जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर लिया जाता है। तो यहाँ पर जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो है आपका टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों सब्जेक्ट का कोई मैटर नहीं करता, आपके पास में आर्ट, कॉमर्स, साइंस कोई भी सब्जेक्ट होना चाहिए। आपके लिए केवल रिक्वायरमेंट इतनी होगी कि टेन प्लस टू में आपके पास में सब्जेक्ट कोई भी हो, लेकिन आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए ओवरऑल, और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट भर्ती है दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास। यहाँ पर दोस्तों जो सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास की भर्ती है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी एज लिमिट है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 170 सेंटीमीटर, वेट 48 केजी और आपका जो चेस्ट है वो 76 सेंटीमीटर होना चाहिए। आपके लिए दोस्तों क्लास टेंथ पास होना चाहिए और आपको यहाँ पर क्लास टेंथ में सिंपल ट्वेंटी मतलब थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों आते हैं यहाँ पर सोल्जर ट्रेड्समैन भर्ती एट पास। तो एट पास के लिए यहाँ पर दोस्तों हाउस कीपर और मेस कीपर दो ही ट्रेड में भर्ती होती हैं जो कि आठवीं पास लिए जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह साल से तेईस साल है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी आवश्यक है। हाइट 170 सेंटीमीटर, वेट 48 केजी और आपका जो चेस्ट है वो 76 सेंटीमीटर होना चाहिए। क्लास एट पास होना चाहिए और क्लास एट में किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। तो ये तो है दोस्तों आपकी कौन कौन से ट्रेड में भर्ती है, आपकी हाइट क्या होनी चाहिए, आपका वेट क्या होना चाहिए, आपका चेस्ट क्या होना चाहिए और आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, साथ ही साथ आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या होनी चाहिए। तो ये बातें मैं आपको बता चुका हूँ दोस्तों। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं फिजिकल रिक्वायरमेंट के बारे में। तो यहाँ पर जो फिजिकल रिक्वायरमेंट है दोस्तों वो आर्मी में आपको पता है कि फिजिकल में बहुत कम चीज़ें ली जाती हैं लेकिन बहुत टफ लिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी जिसके लिए दो ग्रुप होते हैं। फर्स्ट ग्रुप होता है आपका पाँच मिनट से पाँच मिनट तीस सेकंड तक, ठीक है। मतलब अगर आप पाँच मिनट तीस सेकंड तक आप रेस को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको सिक्सटी मार्क्स दिए दिए जाते हैं, आप फर्स्ट ग्रुप में माने जाएंगे। और अगर आप ग्रुप सेकंड में आते हैं जो कि जिसकी टाइमिंग होती है पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक, ठीक है, तो इसके लिए आपको फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे।
अगर आपके पास में दोस्तों अगर आप बीम दस लगाते हैं तो आपको चालीस मार्क्स, नौ बीम लगाते हैं तो आपको तैंतीस मार्क्स, आठ बीम लगाते हैं तो आपको सत्ताईस मार्क्स और सात बीम लगाते हैं तो आपको इक्कीस मार्क्स, ठीक है। छः बीम लगाएंगे तो आपके लिए सोलह मार्क्स दिए जाएंगे। नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपको नीड टू क्वालिफाई करना होता है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाता है। हंड्रेड नंबर का फिजिकल होता है जिसमें साठ नंबर की आपकी रेस होती है और दस चालीस नंबर का आपका पुलअप्स होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं कि ये भर्ती कौन-कौन से स्टेट के लिए है, कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है और इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए बहुत ही अच्छी बात बताने वाले हैं आज की इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें। लेकिन दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो दोस्तों ये जो भर्ती है दोस्तों वो निकल गई है जोधपुर एआरओ की तरफ से। तो यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये भर्ती है दोस्तों, इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 10 सितंबर 2020 से 24 अक्टूबर 2020 तक खुल चुके हैं, ठीक है। आपके देख सकते हैं यहाँ पर online registration is mandatory and will be open from 10 सितंबर 2020 टू 24 अक्टूबर 2020। तो मतलब अभी 16 सितंबर है आज, तो यहाँ पर दोस्तों आप 24 अक्टूबर तक आपके पास में टाइम है कि आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकें, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये भर्ती, इस भर्ती में जोधपुर एआरओ के अंदर आने वाले डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, पाली, जालौर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर एंड नागौर डिस्ट्रिक्ट्स के जो कैंडिडेट्स होंगे वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। और ये जो भर्ती है दोस्तों आपकी वो 22 नवंबर 2020 से 31 मार्च 2021 के बीच में किसी भी डेट में होगी। तो जैसे ही दोस्तों ये भर्ती की डेट क्लियर होगी, आपकी ईमेल आईडी पर जब जो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उस पर आपको Notification पहुंच जाएगी और आपके पास में उसका एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की भर्ती। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।